अच्छा तो आज की वीडियो इस बुनियाद पर बनाई जा रही है कि किस तरह से हम online admission form fill करें। लिहाजा जो हमारा प्रोस्पेक्टर वाला फॉर्म था वो हमने लास्ट वीडियो में ही फिल कर दिया था और कमेंट्स आ रहे थे कि ऑनलाइन फॉर्म भी फिल करवाना सिखा दे, तो आज हम वो देखेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको कहाँ पे आना है, आपको वेबसाइट पे आना है जो यहाँ पे शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की वेबसाइट है। तो हम इस पे आए हुए हैं। अगर जो आपको कराची में अप्लाई करना है तो आप डाओ की वेबसाइट पर जाएंगे और अगर जो आपको जामशोरो में अप्लाई करना है तो वहाँ पे उनकी वेबसाइट पर जाएंगे, वो प्रोस्पेक्टर में लिंक्स दी हुई हैं, ठीक है जी। तो हम फ़िलहाल लारकाना वाले पे आए हैं। तो यहाँ पे अगर जो हमें अप्लाई करना है, सपोज़ करें हमें mbbs में अप्लाई करना है या bds पे अप्लाई करना है, तो आपको सिंपली क्या करना है कि अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देना है। और अगर ये आप न्यू रजिस्टर करवाना चाहते हैं तो सी एन आई सी और पासवर्ड डाल के रजिस्टर करें। अगर आपने रजिस्टर कर लिया है तो लॉगिन करना है सिंपली सी एन आई सी और पासवर्ड के साथ, ठीक है। तो अपनी मैं सी एन आई सी और पासवर्ड लगा के रजिस्टर कर रही हूँ, उसके बाद आपको नेक्स्ट प्रोसेस दिखा रही हूँ, ठीक है। अच्छा, तो जब मैंने वहाँ पे सी एन आई सी और पासवर्ड डाला तो मेरे को ये वाला पोर्टल ओपन हो गया कि रजिस्टर योर अकाउंट। यहाँ पे मेरा फुल नेम, मेरा C N I C passport number, C N I C या पासवर्ड दोनों, C N I C with slashes आपको रख देना है। उसके बाद मोबाइल नंबर, उसके बाद email address, then we have the password, then we have the confirm password. Simple है बिल्कुल। ये मैं फिल करके आपको सबमिट करके नेक्स्ट पोर्टल पे चलते, ठीक है। अच्छा, तो ये सारी चीज़ें करने के बाद यहाँ पे आ गया कि आपको कहाँ पे अप्लाई करना है। अगर जो आपको mbbs में अप्लाई करना है तो अप्लाई ना हो, अगर जो आपको bds में करना है तो उसमें अप्लाई करें, ठीक है। तो यहाँ पे अप्लाई नाउ करें। उसको करने के बाद यहाँ पे आपके पास एप्लीकेशन फॉर्म आ गया। यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है तो उसको देख लें। अगर ये mbbs में कर रहे हैं तो सिक्सटी परसेंटेज, अगर ये bds में कर रहे हैं तो फिफ्टी परसेंटेज, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे अपना सिलेक्ट करना है डोमिसाइल, देन कोर्स सेलेक्ट करना है। कोर्स आपको अगर ये mbbs bds में दोनों करना है भाई तो आपको दोनों चालान पे करने होंगे। ऐसा नहीं कि चालान एक होगा, चालान दोनों होंगे, मगर पच्चीस सौ एक का पच्चीस सौ दूसरे का, ठीक है। अगर सिर्फ आपको लगता है कि मेरा भाई mbbs में हो जाएगा होपफुली, तो आप सिर्फ होपफुली अपना mbbs में कर दें तो आपको एक चालान। अगर ये bds में करना है तो आप कोई सब सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर ये mbbs bds में दोनों चांस लग रहा है, फिफ्टी फिफ्टी है, तो आप दोनों का कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपने वो कर लिया। आपका क्या P M C entry test course है, अगर आप उसके साथ जाना चाहते हैं तो वो करें। अगर के साथ वहाँ पे एम डी के रोल नंबर वो करें। उसके बाद पर्सनल डिटेल्स हैं ये सारी, बताने की नीड नहीं है। यहाँ पे आपको क्या करना है कि no side pose, no selfie, recent photograph आपको अपनी लगानी है, मतलब कोई सी भी जो आपने दी हो पहले। Full name, inter father's name, ये तो सिंपल सिंपल चीज़ें आप खुद ही कर लें, मैं चलती हूँ आगे, ठीक है। कास्ट, उसके बाद सी एन आई सी वगैरह। उसके बाद यहाँ पे C N I C बे फॉर्म कब इशू हुआ था आपका, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, आपका रिलीजन, आपका डोमिसाइल कौन से डिस्ट्रिक्ट का है, डोमिसाइल कौन सी डेट पे आपने इशू करवाया था, परमानेंट एड्रेस जहाँ पे आप रहते हैं वो एड्रेस लिखिएगा जो आपके डोमिसाइल में लिखी हुई है। उसके बाद आप कौन से सिटी में रहते हैं, अगर जो कोई लाड़काना में रहता है वो लिख ले, कोई शिकारपुर में रहता है वो लिख ले, कोई सखर में रहता है वो लिख ले, सिंध प्रोविंस है ज़ाहिर सी बात है। उसके बाद contact number, emergency contact number, तो यहाँ पे आपको ब्लड ग्रुप अपना सेलेक्ट करना है, then relationship with guardian, candidate का कौन सा है, ठीक है, उसका नेम, उसका गार्डियन, सी एन आई सी, उसकी एनुअल इनकम। एनुअल इनकम में इतना वो कंफ्यूज नहीं होना कि एक एक से पूछते फिरो कि क्या लिखें, तो आप सिंपल फिफ्टी थाउजेंड लिख देना, कोई इशू नहीं होता इसमें। उसके बाद guardian contact, guardian occupation, then matriculation, ये सारी उसमें बातें पुट करनी है, बिल्कुल सादा सी है, क्या बताऊँ इसमें, ठीक है। ये इंटरमीडिएट की सादी सादा सादा सी चीज़ें पुट कर दीजिए। अच्छा जी, उसके बाद क्या है कि आपको साइंस सब्जेक्ट्स की मार्क्स यहाँ पे पुट करनी है। देखें अगर ये आपको के मैं क्या इशू है कि मतलब मेरा ना साइड नहीं हो रहा क्योंकि मैं मोबाइल पे कर रही हूँ ना, कोई अगर लैपटॉप है आपके घर में या पीसी है तो आप उस पर करेंगे तो बिल्कुल सही हो जाएगा। बता रही हूँ कि किस तरह से करना है। अगर थ्योरी में आपकी सपोज करें सेवेंटी एट मार्क्स है तो यहाँ पे सेवेंटी एट टाइप कर लें। अगर आपके प्रैक्टिकल में फिफ्टीन मार्क्स है तो यहाँ पे आप फिफ्टीन टाइप कर लें, ठीक है। ऐसे जिसका कोई इशू नहीं है इतना। उसके बाद आपकी यहाँ पे ऑब्टेन्ड मार्क्स आ जाएंगे और टोटल मार्क्स वहाँ पे साइड से शो हो जाएंगे, लेकिन मेरी यहाँ पे शो नहीं हो रही। उसके बाद आपको कॉलेजेस चूज़ करनी है अपनी। फर्स्ट प्रायोरिटी आप किसको देंगे भाई, फर्स्ट प्रायोरिटी अगर देंगे आप लाड़काना को, ठीक है, चांडका मेडिकल यूनिवर्सिटी। अगर आप सेकंड प्रायोरिटी देंगे तो वो दे सपोज करें डाओ को कि अगर मेरे को कराची जाना नहीं, अगर मेरी लाड़काना हो गए तो फर्स्ट ऑप्शन मेरी लाड़काना, अगर जो मेरी लाड़काना नहीं हो रही तो मैं कराची जाऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अगर ये आ are you a first generation student, the first person the intermediate family counting from, अच्छा ये इसको छोड़ दें आप, ठीक है, येस कर दें, येस कर दें या नो। अगर आप पहला बच्चा हैं तो येस कर दें जो एम डी कैट या इंटर लेवल कर रहा है, अगर आप नहीं दूसरा बच्चा है तो नो कर दें, ठीक है। तो इसका कोई इशू नहीं है इतना। उसके बाद डिसेबिलिटी का है ये कोटा, तो इसको भी आप टिक ना करें। उसके बाद यहाँ पे सिंपली आपको सबमिट करना है, आपका ऑनलाइन फॉर्म रजिस्टर हो जाएगा। उसके बाद आपको एक प्रिंट के फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है, सिंपल, बिल्कुल बिल्कुल सिंपल। ओके जी, तो ये थी हमारी आज की वीडियो। तो अगर ये यहाँ पे आपका ऑनलाइन फिल हो गया है तो प्रोस्पेक्टर वाला हार्ड कॉपी के फॉर्म में जो है वो भी आप फिल कर सकते हैं, वो मेरी नेक्स्ट वीडियो में प्रेजेंट है, मतलब इससे पहले वाली वो ही आई हुई है, ठीक है जी। तो तब तक के लिए thank you for watching this video.